हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class 10th के लिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इसमें हम आपको बताएंगे कि आपको किस प्रकार बोर्ड एग्जाम में लिखना है, लिखने का सही तरीका क्या है। बहुत बच्चे क्या करते हैं कि डायरेक्ट जीवन परिचय हेडिंग डालकर उनके जीवन से संबंधित कुछ जो भी उन्होंने पढ़ा है वो लिखने लगते हैं। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको हम इस वीडियो में बताएंगे उसका लिखने का सही तरीका क्या है, जिससे आपको पूरे नंबर मिल सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जन जीवन से संबंधित कुछ लाइनें लिखनी है, जैसे इनका जन्म कहाँ हुआ, स्थान और पिता का नाम क्या था, इन्होंने कहाँ कार्य किया और इनकी मृत्यु कब हुई। इसको आप एक लाइन में लिखेंगे और उसके बाद आप हेडिंग डालेंगे, उसके बाद आप हेडिंग डालेंगे जीवन परिचय और फिर इनके जीवन से संबंधित कुछ लाइनें लिखेंगे। ये हो गया इनका लिखने का सही तरीका। और एक और एक और बात है इसमें कि आप जीवन परिचय लिखेंगे, इसमें जैसे इनका जन्म कब हुआ इसको आप ब्लैक पेन से लिखेंगे, कहाँ हुआ इसको ब्लैक पेन से, कुछ मतलब पॉइंट होते हैं उनको आप ब्लैक पेन से हाईलाइट करेंगे। तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं एक बार। सबसे पहले आप लिखेंगे जन्म। इनका जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। उसके बाद आप लिखेंगे स्थान कहाँ हुआ था, बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। कार्य क्षेत्र काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के अध्यक्ष रहे ये। ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष रहे। उसके बाद लिखेंगे आप इनकी मृत्यु कब हुई। सन 1941 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। सन 1941 में इनकी मृत्यु हो गई। उसके बाद आप लिखेंगे इनका जीवन परिचय। जीवन परिचय को किस प्रकार लिखेंगे वो देख लेते हैं। आप हेडिंग डालेंगे जीवन परिचय। क्या लिखेंगे इसमें, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में हुआ था। इसमें आपको एक बात याद रखनी है कि जो भी इनका जन्म कहाँ हुआ था और कब हुआ था, इनको आप ब्लैक पेन से लिखेंगे ताकि देखने में अच्छा लगे। जिस प्रकार आप देख रहे होंगे कि हमने जो टाइपिंग की है उसी प्रकार से की है, जिससे आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। एफए इंटरमीडिएट में आने पर इनकी शिक्षा बीच में छूट गई। इन्होंने सरकारी नौकरी कर ली, किंतु स्वाभिमान के कारण सरकारी नौकरी छोड़कर या मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक हो गए। इन्होंने स्वयं ही इन्होंने स्वयं ही अध्ययन करके हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, फारसी आदि भाषाओं का अध्ययन कर लिया था। आनंद कादम्बनी पत्रिका में इनकी रचनाएं प्रकाशित होने लगीं। फिर इन्होंने नागरी प्रचारिणी सभा काशी से संबद्ध होकर हिंदी शब्द सागर के सहायक संपादन का कार्यभार संभाला। इनकी गिनती उच्च कोटि के विद्वानों में होने लगी। कुछ समय बाद यह काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के अध्यापक नियुक्त हो नियुक्त किए गए। वहाँ बाबू श्याम सुंदर दास के बाद यह हिंदी विभाग के अध्यक्ष हो गए। मतलब पहले बाबू श्याम सुंदर दास थे, उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी वहाँ के अध्यक्ष हो गए। शुक्ला जी ने लेखन का शुभारंभ कविता से किया था, पर इनकी प्रखर बुद्धि उनको निबंध लेखन और आलोचना की ओर ले गई। जीवन के अंतिम समय में साहित्य की साधना में संलग्न होते हुए हिंदी का यह महान पंडित सन 1941 ईस्वी में स्वर्गवास सिधार गया या स्वर्ग सिधार गया। क्या आप कह सकते हैं कि सन 1941 में इनकी मृत्यु हो गई। तो इस प्रकार आप इनका जो भी जीवन परिचय लिखेंगे और उसके बाद आप लिखेंगे कृतियाँ। कृतियाँ मतलब रचनाएं इनकी। निबंध, इन्होंने निबंध लिखे थे चिंतामणि, विचार विथि। इनके दो निबंध थे चिंतामणि और विचार विथि। आपसे ऑब्जेक्टिव में भी प्रश्न पूछ सकता है, मतलब नाम दे देगा आपको चार, इनमें से कौन सी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का निबंध है। उसके बाद इनकी आलोचना थी रश्मि मानसा और त्रिवेणी। दो आलोचना थी इनकी, रश्मि मीमांसा और त्रिवेणी। ये इंपॉर्टेंट है, इनको आप जरूर याद कर लीजिएगा क्योंकि ऑब्जेक्टिव में भी आपसे प्रश्न पूछ सकता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिलता है, हमको अच्छा लगता है कि आप लोगों को समझ में आया। और अगर आप class 10th के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो अगर आप इसकी pdf चाहते हैं तो आपको pdf मिल जाएगी, इसकी telegram चैनल पे ज्वाइन हो जाएगा, वहाँ से आपको इसकी pdf मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।